Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब ठीक होगे। और ये लास्ट नवरात्रा का दिन है और एक गैस पे आ, मैंने आलू चढ़ा रखे हैं और दूसरे पे मैंने सूजी की सिकाई घी डाल के सूजी डाल दी और सिकाई करने लग गई। लेकिन इस वाली कढ़ाई में ये नहीं आए तो फिर मैंने बड़ी वाली कढ़ाई ली, चेंज करी। तो अभी मैं यहाँ पर सिकाई कर रही हूँ और बस इसको लगातार भूनेंगे। इसमें आटा वगैरह कुछ भी नहीं मिलाया है मैंने, ओनली सूजी का हलवा बना रही हूँ मैं। और ये देखिए, ये छोटा सा जो सेल्फी वाला लेते हैं फ्रंट कैमरा, वो यूज़ करा है। मुझे जो है ये यूज़ करना नहीं आता है। सुबह जैसा कि आपने इससे पहले वाले अष्टमी वाले व्लॉग में देखा होगा कि आ, मेरे सारे काम ऑलमोस्ट हो गए थे, बट ये जो व्लॉग बनाया है मैंने ये ओनली नवरात्रा के दिन का था, दिन का है सॉरी। और ये क्लिप मेरे से मिस हो गई थी, मेरा फ़ोन हैंग हो गया था, तो I really very sorry. इसको मैं थोड़ा लेट अभी डाल रही हूँ क्योंकि क्लिप मेरी मिल गई है और मैं बहुत खुश हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए मेरे सारे बर्तन इधर टंग रहे हैं जो भी होते हैं। और ये जो स्लैब पे मैं लगाती थी वो टोकरियाँ मैंने जो मैंने एक फर्नीचर बनवा रखा है जिसमें कांच के और स्टील के और वो बर्तन रख रखे हैं, कांच के और प्लास्टिक के सॉरी, वो वहाँ पर रख रखी है। और ये लगातार मैं जो है हिलाती जा रही हूँ इसको, क्योंकि आ, कभी सीधे हाथ से हिलाती हूँ, कभी उल्टे हाथ से हिलाती हूँ, क्योंकि मेरे हाथों में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था। और ये फ्रंट कैमरे का यूज़ करना मुझे नहीं आता है, इस वजह से आ, जो है धुंधला आ रहा है उसमें। और ये मैंने कढ़ाई चेंज कर ली है। और ये गाइस मैंने फर्स्ट टाइम काम में ली है ये कढ़ाई, नई लाई हुई रखी हुई थी ये कढ़ाई मेरी। और ये मैं लाई हूँ हमारे दादू जी का जहाँ मेला लगता है नरेना धाम से ये कढ़ाई मेरी ली हुई है। और बहुत सस्ती ये कढ़ाई लेके आई थी मैं, साढ़े तीन सौ रुपये में ये कढ़ाई लेके आई थी मैं। और करीबन इसको तीन चार साल हो गए लाए हुए और फर्स्ट बार इसका यूज़ मैंने करा है। और ये देखिए फिर यहाँ पर मैंने हाँ, जो है सूजी में आवश्यकता अनुसार चीनी डाल देंगे। तो बस यहाँ चार पांच कटोरी मैंने चीनी की डाल दी, सूजी की अच्छे से सिकाई करी थी मैंने। और बस फिर थोड़ी चीनी मुझे और कम लगी तो मैंने और डाल दी, क्योंकि मैं अंदाजे से चीनी डाल रही हूँ और अंदाजे से ही बना रही हूँ। और बस ये देखिए यहाँ पर लगातार हिलाती जा रही हूँ मैं। और फ्रंट कैमरे का यूज़ मुझे आ नहीं रहा है, इसलिए फिर मैंने फ्रंट कैमरा में चाह रही थी कि आज पूरा व्लॉग ही ये वाला मैं फ्रंट कैमरे का बनाऊँ, बट मुझे आ ही नहीं रहा था और गुठलियाँ ना बन जाए इसलिए मैं इसको लगातार फटाफट फटाफट हिला रही हूँ। और व्लॉग थोड़ा बड़ा बन जाता है इसलिए मैंने जो है इसको फास्ट कर रखा है। गाइस ये इतना फास्ट मैं हिला नहीं रही हूँ क्योंकि मेरे हाथ में प्रॉब्लम है। और ये देखिए, और मैं जो है आज नवरात्रि के दिन मैं किसको खाना खिलाऊंगी आप देखिएगा ज़रूर। हर साल तो मैं कॉलोनी के बच्चों को घर पे बुला के खाना खिलाती हूँ, करीबन जो है चालीस पचास बच्चे हो जाते हैं। और फिर उनको पेन पेंसिल कॉपी वगैरह, कुरकुरे चिप्स केले और दक्षिणा देते हैं, पाँच रुपये दस रुपये जो भी देना होता है। तो मैं जो है कभी पाँच रुपये दे देती हूँ, कभी दस रुपये देती हूँ। और एक बार मैंने पर्स बांटे थे छोटे छोटे, टिफ़िन वगैरह ये सब मैं बांटती हूँ। और जो है ये देखिए यहाँ पर <laughs> और ये हलवा मैंने जो है अच्छे से सिकाई कर लिया है और उसके बाद में यहाँ पर मैं ग्रीस कर लिया थाली को और परात को, आ नहीं रहा था ये, और बस फिर वन बाय वन मैंने इनको निकाल लिया। ये देखिए मुझे हंसी आ रही है, हंसी इसलिए आ रही है कि एक तो मैंने क्लिप को फास्ट कर रखा है जबकि मैं इतना फास्ट काम नहीं करती हूँ, और दूसरा जो है आ, मेरे हाथ में थोड़ा दर्द भी होने लग गया था और इस कढ़ाई को मेरे से उठाया नहीं जा रहा था, आ, क्योंकि कैसे उठाऊँ मैं इसको <laughs> इतनी भारी जो थी, तो बस इसी वजह से मेरे को चमचे से निकालना पड़ा। तो आप भी सोच रहे होंगे कि सब्जी बनाने के चमचे का उपयोग कर रही है। और बस फिर ये छोटी सी एक थाली में ले ली मैंने और भगवान जी के मैंने जो है भोग लगा दिया सबसे पहले, और जो है भगवान के चढ़ा के और फिर मैंने थालियों में निकाल दिया। बस अब इस कढ़ाई को हाथों हाथ मांज लूँगी सब्जी की, और ये कढ़ाई मैं सब हाथों हाथ ही मांज लेती हूँ गाइस, इनमें जो है दाग धब्बे हो जाते हैं। नॉन स्टिक के बर्तन भी मैं हाथों हाथ ही मांज लेती हूँ। और आज नवरात्रा का लास्ट दिन है, कोई छठ पूजता है, कोई सातम पूजता है, कोई अष्टमी, कोई नम पूजता है, और बहुत जो है बहुत धर्म लगता है गाइस। और ये ऊपर से जो है मैंने यहाँ पर बुरादा डाला है, जो खोपरे का बूरा होता है वो डाल के भुरक के और इसको इस तरीके से चिपका दिया। आप सिल्वर वर्क भी जो है डेकोरेट करने के लिए काम में ले सकते हो, ड्राई फ्रूट्स ले सकते हो। और मैंने इसके अंदर ड्राई फ्रूट्स भी नहीं डाले हैं, प्लेन ही हलवा बनाया है मैंने, क्योंकि किसी को ड्राई फ्रूट्स पसंद आते हैं, किसी को नहीं आते हैं। तो यहाँ पर फिर मैंने थोड़ी सी जो है थोड़ा सा डाला था मैंने ड्राई फ्रूट्स, और जो है खोपरे का कटिंग डाली थी थोड़ी सी, बस थोड़ा सा ही डाला था ड्राई फ्रूट्स। और ये यहाँ पर ये सारी मेरी थालियाँ जो है तैयार हो गई। अब जमने के लिए रख दूँगी मैं थोड़ी देर, और अगर नहीं जमेगी तो थोड़ी देर फ्रिज में रख दूँगी अगर मुझे जल्दी निकलना होगा तो। और फिर फ्रिज में अच्छे से जम जाएगी और फिर कट लगा दूँगी इसमें। थोड़ी देर वेट करती हूँ, कट करने के बाद फ्रिज में रख दूँगी, और ताकि चींटियाँ भी ना आए। और हमारे घर में एक चूहा है, कहीं वो चूहा मुंह ना मार जाए, ये भी मुझे डर है थोड़ा सा, तो इस वजह से। और बस ये देखिए यहाँ पर परात और दो थाली और छोटी सी थाली भी जो है हलवा मेरा पूरा रेडी हो गया। ऊपर से जो है खोपरे का बुरादा बुरक दिया। और अब ये जो बर्तन भी मैंने मांज दिए सारे, क्योंकि आ, जैसा कि आपको पता है मेरी मेड ने छुट्टी करी थी दो दिन की और बहुत ज़्यादा काम था, इसीलिए मैं बोल रही थी कि बहुत थकावट वाला काम उस दिन था। और हर साल खिलाती हूँ मैं खाना। और आ, मैं कॉलोनी के जो बच्चे होते हैं उनमें जो है गरीब बच्चे होते हैं उन्हीं को बुलाती हूँ गाइस। जो पैसे वाले बच्चे होते हैं उनको तो अपन जो है कभी भी बुला सकते हैं, और उनके किस चीज़ की कमी होती है घर में। और जो है फिर मैं तो वो गरीब बच्चों को ही बुलाती हूँ ताकि जो है धर्म लगे। और सकरात पे भी मैं औरतों को जब बांटती हूँ तो मैड को और जो भी गरीब मजदूर वर्ग होता है उन्हीं लेडीज़ों को मैं सकरात के आइटम बांटती हूँ। कभी शॉल, कभी जो है अंगूठी, कभी साड़ी बांटती हूँ, कभी बर्तन बांटती हूँ। तो बस सभी चीज़ें जो है मैं सकरात पे गरीब मजदूर वर्ग को बांटती हूँ ताकि थोड़ा धर्म लगे। बड़े बड़े लोगों के घरों में अगर मान लो अपन आस पड़ोस में बांटते हैं तो वो तो खुद ही उनके जो है ला के खरीद के पहन सकते हैं और गरीब मजदूर के पास इन चीज़ों की कमी भी होती है और अपन को धर्म भी लगता है। और बस ये देखिए, क्योंकि मुझे दिखावा पसंद नहीं है कि पास में पड़ोसी को अपन सकरात का आइटम दे रहे हैं, फिर वो अपन को मुझे देते हैं, फिर वो मुझे देते हैं, मतलब फॉर्मेलिटी में मैं विश्वास नहीं करती। इस वजह से सबके अपनी अपनी सोच है, अपनी अपनी थिंकिंग है, पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती है, मेंटलिटी सबकी अलग अलग है। बस यहाँ फिर मैंने इनको दीवान पे रख दिया लाके, और कट भी मैंने इसमें लगा दिए चौकोर शक्कर पारे के, जैसे भी आप कट लगाना चाहो वैसे लगा सकते हो। और उस दिन मैंने जो है पूड़ी और ये वगैरह सब चीज़ इतनी मेहनत करी थी और क्लिप मेरी इधर उधर हो गई थी और मैंने सोचा मिस हो गई और फिर बाद में ये मिली है और मैं बहुत खुश हूँ। <laughs> I am very happy कि मेरी क्लिप जो है मुझे मिल गई, क्योंकि मैंने बहुत मेहनत से वीडियो शूट करे थे और अकेले सारा काम करा था। और यहाँ पर बस आटा लगा रही हूँ मैं, तो बस अजवाइन डाल दी मैंने और नमक डाल दिया और बस आटा लगा रही हूँ। अगर बच्चे बोलेंगे कि जो है पुलाव बनाओ तो मैं वो भी बना दूंगी, बट बच्चों ने मना कर दिया था। और पिंगल वगैरह तल लूँगी थोड़ी सी, और एक होगा तो एक मिठाई मंगा लूँगी और नहीं तो नमकीन है और बस सब्जी पूड़ी हो जाएगी और हलवा हो जाएगा। और बस फिर मैंने जो है मैं कहाँ जाऊंगी और किसको दे के आऊँगी ये सब मेरे आप दूसरे वाले चैनल पे विजिट ज़रूर कीजिएगा एक बार। मेरे दूसरे वाले चैनल का नाम है Social worker Madhubala swami Swami, और आप उसको भी प्लीज़ Support कीजिएगा, लाइक सब्सक्राइब शेयर Support कीजिएगा। और मेरे इस वाले चैनल को भी आप Support इसी तरीके से करते रहिएगा गाइज। और आप मुझे जो है फेसबुक के पेज, इंस्टा और ट्विटर पे फॉलो कर सकते हो। और आप जो है अगर मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले आपको मिले उसके नोटिफिकेशन की। और यहाँ पर आटा मेरा हो गया था, उसके बाद में एक लंबा सा बेला बना के और फिर मैंने इसके छोटे छोटे पोर्शन तोड़ दिए और अब मैं पेड़े बना रही हूँ, इसके लोया बना रही हूँ। और बस अब जो है पूड़ी बेलूँगी, तो पूड़ी आज मैं मशीन की सहायता से बेलूँगी गाइज। ये मशीन शादी में मम्मी ने दी थी मेरे को, और बस इसके मशीन के ऊपर ये देखिए आप, इसके काले काले ऊपर ध्यान मत दीजिएगा, ये काला काला हो रहा है, ये क्या जंग आ गया है क्योंकि इतने दिन रखे रखे काम नहीं आई। ये मक्की की पापड़ी वगैरह मैं बनाती थी तो एक दो बार मेरे छोटा वाला भाई है बिट्टू भाई, उसने और मैंने मिलके मक्की की पापड़ियाँ बनाई थी और उसने मेरी मदद कर दी थी। तो बस उसके बाद ये काम में नहीं आई थी। उस टाइम में मेरा भाई मेरे पास ही रहता था, उस टाइम की बात है। तो बस उसके बाद ये काम में नहीं आई और फिर मैंने निकाला क्यों ना इससे ही पूड़ियाँ बना ली जाए। तो बस तेल लगा लगा के उस लोहे को बीच में सेंटर में रख देते हैं और हल्का सा प्रेस करते हैं मशीन पे और फटाफट से ये हो जाता है। क्योंकि मेरे इस वाले हाथ में दर्द है तो मैं उल्टे हाथ से ही दबा रही हूँ तो मुझे इतना दर्द भी महसूस नहीं हुआ और फिर मेरा हाथ भी दर्द नहीं करा, क्योंकि अभी मैड भी नहीं है, झाड़ू पोछा बर्तन और सारे काम जो है मुझे ही करने पड़ रहे हैं। तो ये देखिए सारी पूड़ियाँ मैंने इस तरीके से दबा दबा के मशीन से बना ली। अब बस तलूँगी तो कढ़ाई चढ़ा देते हैं, तेल चढ़ा देते हैं और बस फिर तलना स्टार्ट करूँगी मैं। और फिर थोड़े सा जो और आटा पड़ा था उसको मैंने अभी ढक दिया है और दोबारा मैं उसको करूँगी। इधर मेरा तेल हो गया था और पूड़ियाँ मैं वन बाय वन डालती जा रही थी। जो काली कढ़ाई मेरी हो गई है, जो अच्छे से मस्ती नहीं है, उसी को मैंने चढ़ा दी। और ये देखिए, क्योंकि पूड़ियाँ मुझे ज़्यादा निकालनी थी, जिस कढ़ाई में मैं तलने का काम करती हूँ उसमें तो दो से तीन पूड़ी निकाल सकते हैं। इसमें मैं करीबन ये देखिए आप आठ आठ पूड़ी एक साथ डाल रही हूँ और बहुत अच्छे से कड़क कड़क जो है निकल रही है पूड़ी। और आठ आठ पूड़ी, क्योंकि गाइस एक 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 पूड़ी निकालते हैं तो तेल ज़्यादा लगता है और <laughs> अपना नुकसान ही होता है, तेल जो है वेस्ट जाता है फिर। और छः छः सात सात पूड़ी एक साथ निकालते हो तो तेल भी कम लगता है और काम भी जल्दी हो जाता है, समय की बचत होती है, टाइम की बचत हो जाती है, एक साथ सारा काम हो जाता है तो फटाफट सारा काम फिनिश हो जाता है, तो फ्री हो जाओ फिर फिर दूसरा काम करने का जो है मन भी करता है और टाइम भी अपन को मिल जाता है। तो बस यहाँ वन बाय वन मैंने सारी पूड़ियाँ जो है इकट्ठी, ये घाण बोलते हैं, तो वन बाय वन घाण निकालती जा रही हूँ पूड़ियों का। और जो है बस भोग भी मैंने लगा दिया है, हलवे का लगा दिया और पूड़ी का भी दो पूड़ी भी मैंने रख दी और हलवे भोग लगा दिया मैंने। और ये देखिए बस पूड़ी हो जाएगी और बस इसकी पैकिंग करनी है बड़े बड़े कार्टूनों में। अगर कार्टून में नहीं रखूँगी तो मैं जो है भगोना ही ले लूँगी बड़ा वाला, और भगोने में पूड़ी पूड़ी और हलवे को रख लूँगी और नमकीन रख लूँगी। और कॉपियाँ मंगवाई है मैंने, पेन मंगवाए हैं तो कॉपियाँ और पेन रखूँगी। केले मंगवाए हैं दो तीन किलो तो वो केले भी मुझे रखने हैं। और बिस्किट का जिसमें पचास साठ बिस्किट हैं वो पैकेट भी मैंने दो पैकेट लिए हैं, तो बस वो पैकेट ले लूँगी। तो ये सब चीज़ें भी मुझे रखनी थी तो वो भी ले लूँगी। और ये देखिए यहाँ पर, ये देखिए बच्चे बोलेंगे तो जो है मैं दाल थोड़ी सी चावल भी बना लूँगी, क्योंकि रात की थोड़ी सी दाल रखी हुई है, बोल देंगे तो राइस बना दूंगी। और ये देखिए सारी पूड़ियाँ मेरी बन के तैयार है। अब आप सोच रहे होगे इतनी सारी पूड़ियाँ क्यों बनाई, किसके लिए बनाई, कहाँ ले जाएगी, क्या करने के लिए ले जाएगी। तो बस मैं वही कह रही हूँ आपको मेरे दूसरे वाले चैनल का विज़िट ज़रूर कीजिएगा कि मैं ये पूड़ियाँ कहाँ पर लेके गई थी, क्यों लेके गई थी, किसके लिए लेके गई थी। और बस यहाँ पर मैंने तेल चढ़ा दिया, तेल गर्म हो गया, तेज़पत्ता इसमें डाल दिया, राई ज़ीरा डाल दूँगी और हींग का छौंका लगाऊँगी। और आलू की सब्ज़ी मैं बना रही हूँ। तो आज मैंने आलू को मैश नहीं करा है, आलू उबले हुए आलू हैं उनको काटा है और हरी मिर्ची डाल, हरी मिर्ची मैंने अवॉइड करी है सॉरी। और यहाँ पर प्याज बारीक बारीक चॉप करके वो डाले हैं। आप पेस्ट बना के भी डाल सकते हो, बट मैं आल, अलग तरीके से सब्जी बना रही हूँ। और बस अब इसमें जो है आलू और मसाले डाल देंगे और ये हींग डाल दी मैंने, आलू और मसाले डाल देंगे और बस उसके बाद में जो है थोड़ा आवश्यकता अनुसार पानी डाल के ढक के पका लेंगे। और नॉर्मल सब्जी बनाते हैं तो छाछ भी डाल लेते हैं, बट छाछ की सब्जी सबको पसंद नहीं आती। आ, बच्चों को क्या पता पसंद आए नहीं आए, बड़ों को भी पसंद आए नहीं आए, पता नहीं। सबकी अपनी अपनी जो टेस्ट होता है अपना अपना। और यहाँ टमाटर डाल दिए मैंने खूब सारे बारीक बारीक चॉप करके, तो सब्जी मेरी ये देखिए टमाटर पक रहा है मेरा और अच्छे से जो है घुट जाएगा ये। ये देखिए अच्छे से दबा के देख लिया मैंने, कट रहा है। और बस हल्दी मिर्ची नमक धनिया पाउडर डाल दूंगी, बेसिक मसाले। और लास्ट में जो है इसमें गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं टेस्ट के अनुसार। और हरा धनिया मैंने डाल दिया, हरा धनिया मिल गया था तो बस हरा धनिया। अब सर्दी आ रही है गाइस, तो बहुत सारी सब्जियां, अच्छी अच्छी वैरायटी, पराठे बनेंगे और हलवा बनेगा गाजर का, स्वामी जी को बहुत पसंद है। और खूब सारी सब्जियां आएगी और पुलाव बनेगा जो स्वामी जी खाते हैं, जिसमें राइस कम और वेजिटेबल ज़्यादा होती है, तो बस वही पुलाव बनाऊंगी और बहुत मज़े आएंगे तब सर्दी में। और मेरे सर्दी में जो फेवरेट चीज़ है वो आएगी, आ, सिंगाड़े भी आएंगे और अमरूद भी आएंगे, मुझे बहुत ही पसंद है। और बस यहाँ पर ये, और मूली मुझे बहुत पसंद है कच्ची खाना, तो मूली भी आएगी। और ये देखिए यहाँ पर आवश्यकता अनुसार पानी डाल देंगे।
और बस ये सब्ज़ी मेरी यम्मी यम्मी बन के रेडी हो गई। कितना अच्छा कलर आया है। बस ढक ढक के पका रही हूँ मैं इसको। और मैं गरम मसाला जो है बच्चों से पूछ के डालूँगी, क्योंकि मुझे बच्चों के हिसाब से जो है सब्ज़ी बनानी पड़ती है। अगर गरम मसाला डाल दिया और उन्होंने नहीं खाई तो, क्योंकि छोले में डलवाते हैं वो छोला मसाला, और ये बस ऊपर से हरा धनिया डाल दिया। अगर जो है मेरी व्यवस्था बैठ गई जब तो इस सब्ज़ी को भी ले जाऊंगी मैं, और नहीं बैठी तो हलवा और पूड़ी ले जाऊंगी, और जो केले वगैरह बिस्किट वगैरह वो सब ले जाऊंगी। तो बस यहाँ पर मैं स्वामी जी का टिफ़िन पैक कर रही थी और पूड़ी रख दी, नमकीन रख दी और सब्जी रख दी। और ये देखिए, और पापा जी हैं नहीं, आने वाले हैं वो, और दो तीन दिन में आ जाएंगे, एक दो दिन में। और राकेश गांव गया हुआ है, तो राकेश के हलवा वगैरह रखना ही नहीं था मुझे, और उसको बुखार भी आ रहा है अभी। और खून की भी उसके कमी है, खाने पीने का तो ध्यान देता नहीं है। और मैंने स्वामी जी को बहुत बार बोला है भाई उसको बोला करो कि जूस पिए, बट वो पीता नहीं होगा, इसलिए उसके खून की भी थोड़ी कमी चल रही है, चक्कर भी आते हैं उसको और तबीयत जो है उसकी ख़राब चल रही है, बुखार वगैरह आ रहा है दो तीन दिन से। और बस ये यहाँ पर मैंने टिफ़िन पैक कर दिया और रख देती हूँ। अभी बड़े वाले बेटे को बोलती हूँ जो वो दे के आ जाएगा स्वामी जी को। और उसके बाद में बच्चों का भी खाना यहाँ पर अभी मैं लपेट के रख दूँगी फॉल पेपर में। और बस ये सारी बर्फियाँ मुझे काट काट के निकालनी है, सभी जम गई है देखिए अच्छे से। और भगोने में भर के अभी फ्रिज में रख देती हूँ। और बस मैं ड्रेस वगैरह चेंज करके नहा धो के और मेरे ऑलमोस्ट काम सारे हो गए हैं। और क्योंकि आ, माता का जो है आ, आज दिन है तो झाड़ू पोछा पहले ही करना था, नहीं तो पोछा दिन में लगाते हैं बच्चे, बट व्लॉग बहुत लंबा हो जाता तो मैंने इसकी क्लिप जो है जोड़ी ही नहीं। और यहाँ पर सारा काम मेरा हो गया। मेरे दूसरे वाले चैनल को प्लीज़ आप लाइक सब्सक्राइब शेयर सपोर्ट कीजिएगा, बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। बस अब मैं तैयार हो गई, रेडी हो गई। और ये सूट मेरी बहन संगीता ने मालपुरा से बनवा के भेजा था, वही सूट है। और बहुत सालों में इसको पहना है मैंने, बहुत साल हो गए, बस एक बार पहना था मैंने इसको और आज इसका नंबर आया है। ग्रीन कलर इसमें शेड है, तो माता का दिन है तो मैंने यही पहन लिया। और बस अब मैं जो है वहाँ के लिए निकल गई थी और फिर आ भी गई थी। जैसा कि मैं कह रही हूँ कि बीच का जो भाग है कि हम कहाँ जाके आए, तो आप मेरा Social worker Madhubala swami स्वामी के नाम का चैनल जो है उसको सब्सक्राइब कीजिएगा देखने के लिए। तो बस मैं आ गई थी और रास्ते में जो है गायों को मैंने रोटियां बाटी वगैरह थी बची हुई वो मैंने दे दी और बस अब घर आ गए हैं। अब ऊपर जाके वापस मुझे शाम के खाने की तैयारी करनी है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye, thank you for watching, bye bye. Navratri की आपको बहुत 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 शुभकामनाएं। Thank you.